नमस्ते डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका PT education चैनल पे। मैं हूं Gaurav Chopra और आज हम एक और शानदार WEEKLY GEOPOLITICS के सेशन पे चर्चा करने वाले हैं। पिछले सप्ताह तक क्या-क्या लेटेस्ट अपडेट्स एंड डेवलपमेंट्स निकल के आ रही है पॉलिटिक्स को लेके, कोविड की सिचुएशन को लेके या इंटरनेशनल रिलेशंस को लेके, ये सभी चीजों के बारे में हम इस सेशन में चर्चा करने वाले हैं। So think of it as a short world trip, ताकि हम एक मैक्रो पर्सपेक्टिव समझ पाए कि दुनिया में क्या-क्या चल रहा है। यही मेरे इस सेशन का मकसद है, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आते हैं यूएस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस पे। जैसे कि आप जानते हो कि अमेरिका के प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस करीब आ रहे हैं, नवंबर में ये यहाँ चुनाव होने वाले हैं एंड वहां पे अब ऑफिशियली इसकी प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है। नॉर्थ कैरोलिना वहां का पहला स्टेट है to send out the absentee ballots and by mid September at least 20 states will begin mailing out the ballots. And by the way, currently Joe Biden Trump से 10 पॉइंट्स की लीड लेकर चल रहा है। अगला अपडेट जमाइका को निकल के आ रहा है। आंड्रे हॉलनेस जो जमाइका लेबर पार्टी के लीडर हैं, वो री-इलेक्ट होकर जमाइका के प्रधानमंत्री बनकर आए हैं। इनका इलेक्शन कैंपेन मेजरली इकोनॉमी के रिवाइवल को लेकर आया है, जो कोविड से अफेक्टेड इकोनॉमी है, एंड जमाइका में क्राइम को कैसे कम करे, इन सभी चीजों पर रहा है। एंड्रयू हॉलनेस जमाइका के प्राइम मिनिस्टर मार्च 2016 से है। जमाइका की टोटल पॉपुलेशन करीब 2.9 मिलियन यानी 29 लाख तक है। एंड ब्रिटेन से जमाइका को 1962 में आज़ादी मिली थी। अब crime and violence remain high in Jamaica. Also youth unemployment and access to education are the key issues in Jamaica. अब जमाइका में कोविड केसेस भी कम ही रहे। टोटल 2700 कोविड केसेस निकल के आए एंड बस 24 की ही कोविड से मौत हुई है। अगला अपडेट Saudi अरेबिया को निकल के आ रहा है। जमाल खाशोगी मर्डर केस में जो 5 लोग गिल्टी पाए गए थे, Saudi कोर्ट ने इन्हें पहले डेथ पेनल्टी दी थी, बट कोर्ट ने अपना ऑर्डर चेंज कर दिया है एंड इन्हें 20 साल तक की सजा दी गई है। इन 5 में से 3 को तो सिर्फ 7 से 10 साल तक की ही सजा दी है। ये सजा कम की गई है क्योंकि जमाल खाशोगी के फैमिली ने इन 5 कॉन्विक्ट्स को माफ कर दिया है। जैसे कि आप ये तस्वीर में देख सकते हो, ये है जमाल खाशोगी के बेटे सलाह खाशोगी, जो Saudi किंग सलमान के साथ मौजूद है। अब जमाल खाशोगी Saudi अरेबिया के बहुत बड़े जाने माने जर्नलिस्ट थे। ये Saudi गवर्नमेंट के अगेंस्ट लिखते थे।
एंड ये यूएस में सेल्फ एग्जाइल में थे क्योंकि Saudi के प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के द्वारा रिसेंटली ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट को सप्रेस किया जा रहा था, उनकी आवाज दबाई जा रही थी, तो इसीलिए वो यूएस चले गए in order to save himself from this torture. But eventually he had to visit Turkey और so to say Saudi Arabia's consulate in Turkey to pick up the documents allowing him to marry his Turkish fiancée Hatice Cengiz. अब जब ये दोनों टर्की में Saudi अरेबिया के कॉन्सुलेट में पहुंचे, हैटिस सेंटेज बाहर ही बैठी थी एंड जमाल खाशोगी कॉन्सुलेट के अंदर गए थे। उसके बाद वो कभी वापस बाहर नहीं आए। यहाँ पे Saudi अरेबिया पे इल्जाम निकल के आ रहा है कि ये प्री प्लान्ड मर्डर था, बट प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने ये एलिगेशंस नकार दिए हैं। जमाल खाशोगी के फियांसे ने कोर्ट के जजमेंट को मजाक बताया है। इस चीज पे यूएस के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का रिएक्शन काफी नेगेटिव रहा है। इस पे उनका कहना है कि Saudi Arabia is an ally of US, so he is essentially unwilling to allow the scandal to threaten US Saudi relationship. अगला अपडेट Iran को लेकर निकल के आ रहा है। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, जिसे IAEA भी कहा जाता है एंड जिसे यूएन का न्यूक्लियर वॉचडॉग भी कहा जाता है, इनके द्वारा रिसेंटली Iran में न्यूक्लियर साइट्स की सुपरविजन हुई थी। इनका कहना है कि Iran के पास एनरिच्ड यूरेनियम बहुत ज्यादा हो चुका है। 2015 में Iran ने इंटरनेशनल न्यूक्लियर अकॉर्ड साइन की थी, जिसमें China, France, Germany, Russia, US and UK भी शामिल थे। अब इस एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग Iran को लिमिटेड अमाउंट में एनरिच्ड यूरेनियम की प्रोडक्शन की अनुमति दी गई है, बट ये लिमिट से 10 गुना तक का एनरिच्ड यूरेनियम Iran अपने पास आज की तारीख में रख बैठा है, करीब 2105 किलो तक का। तो इसमें पावर प्लांट्स के लिए फ्यूल तो बनेंगे ही, बट देन एटॉमिक वेपन्स का बनने का भी खतरा है। और ये मॉनिटरिंग IAEA के द्वारा सिर्फ एक ही न्यूक्लियर साइट पे की गई थी और अभी भी एक बची हुई है, तो शायद आने वाले टाइम में बची हुई एक की सुपरविजनिंग पूरी की जाएगी। अगला अपडेट माली को निकल के आ रहा है। वहां की जो मिलिट्री है उन्होंने अगस्त के महीने में 18 अगस्त टू बी प्रिसाइज कंट्री को चलाने की पावर अपने हाथों में ले ली। वहां की इकोनॉमी कोविड के चलते बहुत बुरी तरह से अफेक्टेड हुई है, इसीलिए माली में बहुत दिनों से मास प्रोटेस्ट चल रहे हैं। प्रेसिडेंट इब्राहिम बौबाकार कीता ने माली की सत्ता खो दी एंड वहां पे डायरेक्टली मिलिट्री ने अपने हाथों में सत्ता ले ली है। इकोवास यानी economic community of western African states, इन्होंने माली के मिलिट्री ग्रुप को एक डेडलाइन दे रखी है कि वो ये प्रोटेस्ट बंद करें एंड नॉर्मल माली में इलेक्शंस होने दें। ये ना करने पे माली पे बाकी मुल्कों के द्वारा सैंक्शंस लगाए जाएंगे।
इकोवास ने अगस्त के इंसिडेंट के बाद ही सैंक्शंस लगा दिए थे and they had essentially halted financial flows with them. अगला अपडेट हांगकांग को लेकर निकल के आ रहा है। हांगकांग में इलेक्शंस डिले होने के कारण और नया नेशनल सिक्योरिटी लॉ के इंप्लीमेंट होने के वजह से वहाँ की पब्लिक रास्ते पर आकर प्रोटेस्ट करने लग गई है। अब ये नेशनल सिक्योरिटी लॉ पर हमने पिछले geopolitics सीरीज में बात किया है, बट जिन्हें नहीं पता, China ने हांगकांग पे नेशनल सिक्योरिटी लॉ इम्पोज कर दिया है। यानी इसमें साफ-साफ राइट टू पब्लिक डिसेंट का हनन किया जा रहा है, यानी लोग आवाज नहीं उठा सकते सरकार के खिलाफ। अब इन प्रोटेस्ट में पुलिस ने इन लोगों पे पेपर बॉल्स फायर किए हैं एंड करीब 300 लोगों को गिरफ्तार भी किया है। अगला अपडेट India China की सरहद पर गन शॉट्स को निकल के आ रहा है। Both the countries exchanged the first gun shots in 45 years. यानी लास्ट इन दोनों मुल्कों के बीच में गन शॉट्स 1975 में हुई थी। China ने लिटरली India के हिस्से अपने कंट्रोल में अब ले लिए हैं। करीब 1000 स्क्वायर किलोमीटर का लैंड India ने फॉरगॉन कर दिया है एंड China ने ये जमीन पे कब्जा कर लिया है। अगला अपडेट ऑस्ट्रेलिया China को निकल के आ रहा है। जैसे कि हमने ऑस्ट्रेलिया China के अपडेट्स पिछले वीडियोस में कवर किए हैं, हमने चेंग ली के बारे में बात किया था। चेंग ली जो बहुत बड़ी high profile Australian business anchor है, इन्हें China ने डिटेन कर रखा है without any trial notice. And China और ऑस्ट्रेलिया के रिलेशंस ठीक नहीं चल रहे। जब से ऑस्ट्रेलिया ने China पे इंटरनेशनल इंक्वायरी बिठाई है कोविड को लेके, Australian journalist in China are facing interrogations. Australian Broadcasting Corporation के Bill Birtles and Australian Financial Review के माइक स्मिथ, ये दोनों को चाइनीज ऑफिशियल्स ने इंटरोगेट किया था ऑन नेशनल सिक्योरिटी ग्राउंड्स। इन दोनों से चेंग ली के बारे में पूछताछ की गई थी। And also they were asked about the sources he used to report on the Hong Kong's new national security laws and also on the Australia-China relationship. Well, interrogation के बाद तो ये दोनों सही सलामत सिडनी पहुँच ही गए। अगला अपडेट बेलारूस की जानी मानी activist and protester Maria Kolesnikova को निकल के आ रहा है। बेलारूस में करंटली बहुत बड़े स्तर पर प्रोटेस्ट चल रहे हैं। इन्हें बेलारूस के प्रेसिडेंट अलेक्जेंडर लुकाशेंको को अपने प्रेसिडेंट की पोस्ट से हटाना है। इन प्रोटेस्टर्स के मुताबिक जो रिसेंटली बेलारूस में इलेक्शंस हुए थे, जिसमें अलेक्जेंडर लुकाशेंको री-इलेक्ट होके आए थे, वो इलेक्शन कंप्लीट रिग्ड था, यानी झूठा था, गलत तरीके से लुकाशेंको री-इलेक्ट होकर आया है। मारिया कोलेसनिकोवा जो ऑपोजिशन लीडर हैं, उन्हें कुछ गुंडे रिसेंटली किडनैप कर ले गए एंड मारिया को बेलारूस और यूक्रेन की बॉर्डर तक ले गए थे।
इन गुंडों का मेन पर्पस था कि मारिया को यूक्रेन में डिपोर्ट कर दिया जाए, बट मारिया ने ये चीज बहुत रेजिस्ट की एंड उन्होंने उनका खुद का पासपोर्ट बॉर्डर आने तक फाड़ ही दिया, तो इससे वो बॉर्डर क्रॉस ही नहीं कर पाई एंड ये गुंडे मारिया को यूक्रेन डिपोर्ट कर ही नहीं पाए। Currently she is been detained in Minsk, which is the capital of Belarus. अब बात करते हैं हम कोविड के राउंडअप की। One of the COVID vaccine which is in trial, जो एस्ट्राजेनेका डेवलप कर रही थी, वो भी हॉल्ट पे रख दिया है। एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के साथ ये वैक्सीन डेवलप कर रही थी। इनकी वैक्सीन फेज थ्री क्लिनिकल ट्रायल में है। ये वैक्सीन के ट्रायल्स को इसीलिए रोका गया क्योंकि कुछ लोगों को इस वैक्सीन से साइड इफेक्ट्स होने लगे, जिसे ट्रांसवर्स माइलिटिस कहा जा रहा है। ये बेसिकली इन्फ्लेमेशन कंडीशन होती है जो बहुत ही रेयर है, बट स्टिल कुछ पेशेंट्स में ये चीज पाया गया है। एस्ट्राजेनेका और ऑक्सफोर्ड की पार्टनरशिप को US biomedical advanced research and development authority से करीब वन बिलियन डॉलर्स की फंडिंग मिली है, जिसमें इन्हें वैक्सीन अप्रूवल के बाद यूएस गवर्नमेंट को सीधे-सीधे तीन सौ से ज्यादा डोसेस डिलीवर करने पड़ेंगे। यूके में अब सोशल गैदरिंग बैन कर दी है। रीसेंट कोविड के केसेस बढ़ने से यूके गवर्नमेंट ने ये सोशल गैदरिंग पे बैन लगाया है। जैसे कि आप ये फिगर्स देख सकते हो, यूके में टोटल कोविड केसेस साढ़े तीन लाख से ज्यादा हो चुके हैं एंड टोटल डेथ्स अभी तक फोर्टी वन थाउजेंड से ज्यादा हुए हैं। और दूसरी ओर साउथ अफ्रीका में केसेस कम हो रहे हैं। It drop to one thousand a day as compare to July, which averaged out to be around eleven thousand cases. Imagine. Check Republic में फेस मास्क को पहनना दोबारा मैंडेटरी बना दिया है। वहां के लोगों को शॉप्स और पब्लिक बिल्डिंग्स में मास्क पहनना कंपलसरी है। वेल, चेक रिपब्लिक के केसेस रिलेटिवली बहुत कम है, करीब थर्टी सिक्स थाउजेंड है एंड टोटल डेथ्स सिर्फ फोर फिफ्टी सिक्स हुए हैं। India में तो एक दिन के डेथ नंबर ही हजार से ज्यादा निकल के आ रहे हैं। वेल, एनीवेज आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। This was all about a weekly round up in world politics. Hope आपको ये सेशन यूजफुल रहा होगा। If you like this video, make sure you hit that like button, share this video with your like-minded friends, और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो उसे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। We now come to an end to this session. Here are some useful resources for you from PD family. Make use of these. उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा। नमस्ते, जय हिंद।